नमस्कार प्रिय छात्रों एवं दर्शकों, आप सब कैसे हैं? आशा करती हूँ आप स्वस्थ होंगे। आज हम कक्षा छठी की संस्कृत पाठ्यपुस्तक रुचिरा से सातवां पाठ पढ़ेंगे, जिसके अंतर्गत बगुले के प्रतिकार को पढ़ेंगे। साथ ही अव्यय पदों के प्रयोग से परिचित भी होंगे। छात्रों, इस कहानी को पढ़कर, समझकर अपने जीवन में उतारने की कोशिश करना। यदि आप लोगों से सुख चाहते हैं तो पहले स्वयं ही लोगों से अच्छा व्यवहार करना पड़ेगा, क्योंकि जो जैसा व्यवहार करता है बदले में उससे वैसा ही व्यवहार किया जाता है। तो आइए पाठ प्रारंभ करते हैं। एकस्मिन् वने शृगालः बकः च निवसतः स्म। तयोः मित्रता आसीत्। एकदा प्रातः शृगालः बकम् अवदत्, मित्र, श्वः त्वं मया सह भोजनं कुरु। शृगालस्य निमन्त्रणेन बकः प्रसन्नः अभवत्। अग्रिमे दिने सः भोजनाय शृगालस्य निवासम् अगच्छत्। कुटिलस्वभावः शृगालः स्थाल्यां बकाय क्षीरोदनम् अयच्छत्। बकम् अवदत् च, मित्र, अस्मिन् पात्रे आवाम् अधुना सहैव खादावः। भोजनकाले बकस्य चञ्चु स्थालितः भोजनग्रहणे समर्था न अभवत्। अतः बकः केवलं क्षीरोदनम् अपश्यत्। शृगालः तु सर्वं क्षीरोदनम् अभक्ष्यत्। तो आइए अब हम कठिन शब्दों को देखते हैं। जैसे एकस्मिन यानी एक, वने वन में, शृगालः सियार, बकः यानी बगुला, च और, निवसतः स्म रहते थे, तयो दोनों में, आसीत थी या था, एकदा एक बार, प्रातः सुबह, अवदत बोला, श्वः कल, त्वं तुम, मया मेरे, सह साथ, कुरु करो, क्षीरोदनम यानी खीर, निमंत्रणेन निमंत्रण से, प्रसन्नः प्रसन्न, अभवत हुआ।
तो अब हम शब्दार्थ के माध्यम से अर्थ को समझते हैं। एकस्मिन् वने शृगालः बकः च निवसतः स्म। एकस्मिन् वने यानी एक वन में शृगालः सियार, बकः च, च मतलब और, बकः मतलब बगुला, सियार और बगुला निवसतः स्म रहते थे। तयो मित्रता आसीत्। तयो उन दोनों में, किनमें? श्रृगाल और बगुले में मित्रता आसीत्, मित्रता थी। एकदा प्रातः, एक बार सुबह, श्रृगालः सियार ने बकम अवदत्, बगुले से बोला, मित्र मित्र श्वः कल, त्वं मया सह भोजनं कुरु, तुम मेरे साथ भोजन करो। शृगालस्य सियार के निमंत्रणेन, निमंत्रण से बकः प्रसन्न अभवत्। श्रृगाल के निमंत्रण से बगुला प्रसन्न हुआ। अग्रिमे दिने सः, अगले दिन वह भोजनाय, भोजन के लिए शृगालस्य सियार के निवासम यानी निवास स्थान पर आगच्छत्, गया। कुटिल स्वभाव शृगाल स्थाल्यां बकाय क्षीरोदनम अयच्छत्। कुटिल स्वभाव यानी टेढ़े स्वभाव वाला सियार थाली में बकाय बगुले के लिए क्षीरोदनम अयच्छत्, खीर दिया। बकम अवदच्च और बगुले से कहा, मित्र मित्र अस्मिन् पात्रे, इस पात्र में आवाम हम दोनों अधुना अब सहैव खादाव, साथ ही खाते हैं। भोजन काले बकस्य चंचुः, भोजन के समय बगुले की चोंच, चंचु यानी चोंच, भोजन काले बकस्य चंचु, भोजन काले यानी भोजन के समय बगुले की चोंच स्थालिता, स्थाली यानी बर्तन से, भोजन ग्रहणे, भोजन ग्रहण करने में समर्था न अभवत्, समर्थ नहीं हुआ। अतः बकः केवलं क्षीरोदनम अपश्यत्। अतः बगुला केवल क्षीरोदनम यानी खीर को देखता रहा। शृगालः तो सर्वं क्षीरोदनम अभक्ष्यत। सियार तो सारा खीर खा गया। तो इसका ये हुआ कि बगुले ने सियार के घर पे जब भोजन के समय गया तो कुटिल स्वभाव वाला सियार बगुले के साथ इस तरह से कुटिल व्यवहार करता है कि वो उसको और थाली में भोजन देता है, भोजन में खीर देता है, लेकिन चूंकि बगुले की चोंच जो है वो लंबी होती है तो थाली से भोजन ग्रहण करने में समर्थ नहीं हुआ, बगुला वंचित रह गया। ज़रा हम इसको प्रश्नोत्तर के माध्यम से समझते हैं। शृगालः बकः च कुत्र निवसतः स्म? सियार और बगुला कहाँ रहते थे? शृगालः बकः च एकस्मिन् वने निवसतः स्म। बगुला और सियार एक जंगल में रहते थे। तयोः का आसीत्? उन दोनों में क्या थी? तयोः मित्रता आसीत्। उन दोनों में मित्रता थी। बकः केन प्रसन्नः अभवत्? बगुला किससे प्रसन्न हुआ? बकः शृगालस्य निमन्त्रणेन प्रसन्नः अभवत्। बगुला सियार के निमंत्रण से प्रसन्न हुआ। कः स्थालीतः भोजन ग्रहणे समर्था न अभवत्? कौन थाली से भोजन ग्रहण में समर्थ नहीं हुआ? बकः स्थालीतः भोजन ग्रहणे समर्था न अभवत्। सर्वं क्षीरोदनं कः अभक्षयत्? सारा खीर कौन खा गया? सर्वं क्षीरोदनं शृगालः अभक्षयत्। प्रस्तुत पाठांश में अव्यय पदों को चिन्हित करेंगे। अव्यय उन पदों को कहते हैं जो कभी बदलते नहीं हैं। इस कहानी में आप अव्यय पदों का प्रयोग देख सकते हैं, जैसे इस पाठांश में ही है, एकदा, प्रातः, श्वः, अधुना। अब हम आगे बढ़ते हैं। शृगालेन वंचितः बकः अचिन्तयत्, यथा अनेन मया सह व्यवहारः कृतः तथा अहमपि तेन सह व्यवहरिष्यामि। एवं चिन्तयित्वा सः शृगालम् अवदत्, मित्र, त्वमपि श्वः सायं मया सह भोजनं करिष्यसि। बकस्य निमन्त्रणेन शृगालः प्रसन्नः अभवत्। यदा शृगालः सायं बकस्य निवासं भोजनाय अगच्छत् तदा बकः संकीर्णमुखे कलशे क्षीरोदनम् अयच्छत्। शृगालं च अवदत्, मित्र, आवाम् अस्मिन् पात्रे सहैव भोजनं कुर्वः। बकः कलशात् चञ्चवा क्षीरोदनम् अखादत्, परन्तु शृगालस्य मुखं कलशे न प्राविशत्। अतः बकः सर्वं क्षीरोदनम् अखादत्। शृगालः च केवलम् ईर्ष्यया अपश्यत्। शृगालः बकं प्रति यादृशं व्यवहारम् अकरोत्, बकः अपि शृगालं प्रति तादृशं व्यवहारं कृत्वा प्रतीकारम् अकरोत्।
तो आइए कुछ कठिन शब्दों को देखते हैं। वंचित यानी ठगे जाने पर, अचिंतयत सोचा, यथा जैसा, अनेन इसने, व्यवहार व्यवहार, कृत किया है, तथा वैसा, अपि मतलब भी, तेन सह यानी उसके साथ, व्यवहरिष्यामि व्यवहार करूँगा, एवं ऐसा, चिंतयित्वा सोचकर, अवदत बोला, सायं शाम को, अभवत हुआ, निवासम निवास पर, भोजनाय यानी भोजन के लिए, तदा तब, संकीर्ण मुखे यानी पतले मुख वाला, कलशे घड़े में, अयच्छत दिया, चंचवा चोंच से, अखादत खा लिया, ईर्ष्यया ईर्ष्या से, अपश्यत देखता रहा, यादृशम जिस तरह से, तादृशम उसी तरह से, प्रतीकारम बदला। तो हम शब्द अर्थ के साथ अब हम अनुवाद करते हैं। शृगालेन वंचितः बकः अचिंतयत। श्रृगाल यानी सियार से वंचितः ठगे जाने पर बकः अचिंतयत, बगुला सोचने लगा। यथा अनेन मया सह व्यवहारः कृतः तथा अहमपि तेन सह व्यवहरिष्यामि। यथा यानी जैसे, अनेन इसने, मया सह मेरे साथ, व्यवहार कृत व्यवहार किया है, तथा वैसा ही अहम अपि मैं भी, तेन सह उसके साथ, व्यवहरिष्यामि व्यवहार करूँगा। यथा अनेन मया सह व्यवहारः कृतः तथा अहमपि तेन सह व्यवहरिष्यामि। जैसा इसने मेरे साथ व्यवहार किया है वैसा ही मैं भी उसके साथ व्यवहार करूँगा। एवं चिंतयित्वा ऐसा सोच करके, सह वह श्रृगालम अवदत् उसने सियार को बोला, मित्र मित्र, त्वम अपि, त्वम यानी तुम, अपि यानी भी, तुम भी, श्वः यानी कल, अगले दिन, सायं शाम को, मया सह मेरे साथ, भोजनम करिष्यसि भोजन करोगे। बकस्य निमंत्रणेन शृगालः प्रसन्नः अभवत्। बगुले के निमंत्रण से शृगालः प्रसन्नः अभवत्, सियार भी प्रसन्न हुआ। यदा शृगालः सायं बकस्य निवासं यदा यानी जब, शृगालः सियार, सायं शाम को, बकस्य निवासम बगुले के निवास पर, भोजनाय भोजन के लिए, अगच्छत गया। यदा शृगालः सायं बकस्य निवासं भोजनाय अगच्छत्, जब सियार शाम को बगुले के निवास पर भोजन के लिए गया, तदा बकः संकीर्ण मुखे कलशे क्षीरोदनम अयच्छत्। तदा यानी तब, बकः बगुले ने, संकीर्ण मुखे कलशे, संकीर्ण मुख यानी पतले मुख वाला कलश, कलशे यानी कलश में, पतले मुख वाले कलश में क्षीरोदनम अयच्छत खीर दिया। शृगालम च अवदत्, च मतलब और, शृगालम श्रृगाल को, अवदत् बोला, शृगालम च अवदत् और श्रृगाल को बोला, मित्र मित्र, आवाम हम दोनों, अस्मिन् पात्रे इस पात्र में, इस बर्तन में, सहैव भोजनम कुर्वा साथ ही भोजन करते हैं। बकः कलशात् चंचवा क्षीरोदनम अखादत। बगुला कलश से चोंच की सहायता से क्षीरोदनम अखादत खीर खा लिया। परंतु शृगालस्य मुखम कलशे न प्राविशत, लेकिन सियार का मुख कलशे कलश में न प्राविशत, न मतलब नहीं, प्राविशत प्रवेश कर पाया यानी जा पाया। परंतु शृगालस्य मुखम कलशे न प्राविशत, लेकिन सियार का मुख कलश में नहीं जा पाया। अतः बकः सर्वं क्षीरोदनम अखादत, अतः बगुला सभी, सर्वं सभी, क्षीरोदनम खीर को अखादत। अतः बकः सर्वं क्षीरोदनम अखादत, अतः बगुला सभी खीर खा गया। शृगालः च केवलम ईर्ष्यया अपश्यत्, च और शृगालः सियार, केवलम केवल, ईर्ष्यया ईर्ष्या से, अपश्यत देखता रहा। शृगालः बकं प्रति यादृशं व्यवहारम् अकरोत्, बकः अपि शृगालं प्रति तादृशं व्यवहारं कृत्वा प्रतीकारम् अकरोत्। यानी कि सियार ने बकम प्रति बगुले के साथ यादृशं व्यवहारम् अकरोत् जैसा व्यवहार किया, बकः अपि बगुला भी शृगालं प्रति तादृशं व्यवहारं कृत्वा प्रतीकारम् अकरोत्, वैसा ही व्यवहार करके अपना बदला लिया।
इसको हम ज़रा प्रश्नोत्तर के माध्यम से समझते हैं। बकः केन वंचित? बगुला किससे ठगा गया? बकः श्रृगालेन वंचित। बगुला सियार से ठगा गया। बकः क्षीरोदनं कस्मिन् कलशे अयच्छत्? बकः क्षीरोदने संकीर्णमुखे कलशे अयच्छत्। बकः कलशात् कथं क्षीरोदनम् अखादत्? बगुला कलश से कथम कैसे क्षीरोदनम खीर को अखादत खाया। बकः कलशात् कथम क्षीरोदनम अखादत? तो उत्तर होगा बकः कलशात् चंचवा क्षीरोदनम अखादत। बगुला कलश से चोंच के द्वारा क्षीरोदनम खीर को अखादत खाया। शृगालस्य मुखम कुत्र न प्राविशत्? सियार का मुख कहाँ नहीं पहुंच पाया? शृगालस्य मुखम कलशे न प्राविशत्। सियार का मुख कलश में प्रवेश नहीं कर पाया। यहाँ पे हम देखेंगे कह सर्वम क्षीरोदनम अखादत, कौन सारा खीर खा गया? तो यहाँ बगुला, बकः सर्वम क्षीरोदनम अखादत, बगुला सारा खीर खा गया। तो इसमें एक सूक्ति है जिसको हम पढ़ेंगे। आत्म दुर्व्यवहारस्य फलं भवति दुःखदम, तस्मात् सद्व्यवहर्तव्यं मानवेन सुखैषिणा। इसको अन्वय करते हैं। आत्म दुर्व्यवहारस्य फलं दुखदम भवति, यानी अपने द्वारा किया गया दुर्व्यवहार का फल भी दुखदम दुखद भवति होता है। तस्मात् इसलिए सुखैषिणा मानवेन सुख चाहने वाले मानवों के द्वारा सद्व्यवहर्तव्यम अच्छा व्यवहार करना चाहिए। अर्थानुभाव है, अपने द्वारा किए गए बुरे कर्मों का फल दुखदाई होता है। सुख की इच्छा रखने वाले मनुष्य को यह चाहिए कि वह सद्व्यवहार करे, क्योंकि सद्व्यवहार का फल सुखद होता है। आप जैसा कर्म करोगे वैसा ही फल भोगोगे। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि हमें हमेशा अच्छा व्यवहार करना चाहिए। जैसा हम दूसरों के साथ व्यवहार करते हैं वो भी हमारे साथ ही वैसा व्यवहार करते हैं। अतएव अच्छा व्यवहार करो। धन्यवाद।